हमने y इक्वल्स टू एक्स देखी, y equals to x plus one बनाए तो, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, पॉइंट्स ले लेंगे और ये x ले लेंगे। तो आप बच्चों पहले निकाल सकते हो कि अब हम अगर x में ज़ीरो पुट करते हैं तो y की वैल्यू क्या होगी, x प्लस वन, यानी कि ज़ीरो प्लस वन वन आ जाएगी। X की वैल्यू वन रखेंगे तो आपको y की वैल्यू टू मिल जाएगी और x की वैल्यू अगर टू रखी तो y की वैल्यू थ्री मिल जाएगी। तो इस तरह से आप इसको कोऑर्डिनेट सिस्टम पर रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो ये आपने बना लिया y कोऑर्डिनेट, इसके बाद बना लिया आपने x कोऑर्डिनेट और यहाँ पर पॉइंट्स मार्क कर देंगे। जैसे कि ये हो गया one two three four, this is one two three and four. ये y एक्सिस हो गई और ये आपकी x एक्सिस हो गई। अब बच्चों इसको आप ड्रॉ करेंगे तो देखेंगे x इक्वल्स टू ज़ीरो, यानी कि x इक्वल्स टू ज़ीरो ये है और y की वैल्यू क्या है, वन। तो बच्चों पहला x इक्वल्स टू ज़ीरो और y इक्वल्स टू वन ये पॉइंट मिलेगा। तो पहले पॉइंट को हम ऐसे डार्क कर देते हैं। तो बच्चों ये कौन पॉइंट कौन सा हो गया, ये पॉइंट हो गया ज़ीरो कॉमा वन, यानी कि x की वैल्यू ज़ीरो है और y की वैल्यू वन है। दूसरा जब x इक्वल्स टू वन आएगा तो y की वैल्यू टू आएगी, x इक्वल्स टू वन है, y इक्वल्स टू टू है, और जब x इक्वल्स टू टू है तो y की वैल्यू थ्री है। तो आप देखेंगे कि इस लाइन को कुछ आप इस तरह से ड्रॉ कर सकते हैं। ये तीन पॉइंट है, इनको आप अगर मीट कराएँगे तो आपको कुछ ऐसी लाइन मिल जाएगी, ये लाइन मिल गई। अब बच्चों इसको आप देख सकते हैं कि y equals to x plus line, इसको आप लिख दो y equals to x plus one. अब y equals to x line को अगर यहाँ पर मैं ड्रॉ करूँ तो बच्चों आप रिकॉल कर सकते हो वो कहाँ से जा रही थी, वन कॉमा वन और टू कॉमा टू। ये पॉइंट हो गया आपका वन कॉमा वन और ये हो गया टू कॉमा टू। तो वो लाइन हमारी कहाँ से जा रही थी, वो इन दोनों पॉइंट से जा रही थी, यानी कि वो कुछ ऐसी लाइन थी। तो आप देख सकते हैं कि this is your y equals to x line. तो दोनों लाइन कैसी हैं, दोनों लाइन पैरेलल नजर आ रही हैं आपको, बोथ लाइंस आर पैरेलल। अब इसमें आप ये देखोगे कि जो पैरेलल लाइंस हैं, ये एंगल थीटा और ये एंगल थीटा देख सकते हो, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल है, दोनों बराबर होंगे। तो आप ये देख सकते हो कि x का कोफिशिएंट यहाँ पर भी वन है और यहाँ पर भी वन है, तो दोनों जगह कोफिशिएंट अगर वन होता है तो एंगल भी बराबर होता है। तो यानी कि हमने कुछ नहीं किया है, ये प्लस वन करने की बजाय हमने इस लाइन को क्या कर दिया है बच्चों, इस लाइन को लेके बस शिफ्ट कर दिया है एक पॉइंट ऊपर। देखो जो वैल्यू हमें कहाँ मिलनी थी, हमने ये वैल्यू देखी थी ज़ीरो कॉमा ज़ीरो मिल रही थी, अब ये वैल्यू क्या हो जाएगी ज़ीरो कॉमा वन, ये मिल रही थी वन कॉमा वन तो ये हो जाएगी वन कॉमा टू, यानी कि हम y की वैल्यू में एक प्लस कर दिया है। आप यहाँ पे देख सकते हो y की वैल्यू में हमने एक ऐड कर दिया। तो जैसे ही हम y की वैल्यू में एक ऐड करते हैं तो हम इसको ऊपर की तरफ शिफ्ट कर देते हैं। तो ये पॉइंट आपका यहाँ पहुँच गया, ये वाला पॉइंट यहाँ पहुँच गया। तो इस लाइन को अगर ऊपर की तरफ शिफ्ट करते हैं तो ये इक्वेशन हो जाती है y equals to one. तो बच्चों अगर मैंने, अगर मैंने ऐसे लिख दिया, तो आप इसको ऐसे लिख दिया y equals to, अगर इस इक्वेशन को y equals to x plus two कर दिया, y equals to x plus two कर दिया, तो आप प्रिडिक्ट कर सकते हैं कहाँ जाएगी। ठीक है, एक बार ड्रॉ कर लेते हैं, हम इसी पर ड्रॉ करेंगे। तो y equals to x plus two को मैं डिफरेंट कलर से लिख देते हैं y equals to x plus two. तो इसमें अगर आप x की वैल्यू ज़ीरो रखेंगे तो आपको y की वैल्यू टू मिलेगी, और इसमें अगर x की वैल्यू आप वन रखेंगे तो y की वैल्यू थ्री, और x की वैल्यू टू है तो y की वैल्यू फोर। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर आपको पॉइंट्स कैसे मिलेंगे। ज़ीरो पर टू मिल रहा है, यानी कि एक पॉइंट तो आपका ये हो गया, वन पर ये वैल्यू थ्री मिल रही है तो एक पॉइंट ये हो गया, और टू पर ये वैल्यू मिल रही है कि ये हो गया। तो आप इस लाइन को अगर ड्रॉ करना चाहें तो ये लाइन कुछ ऐसी दिखेगी आपको, ये लाइन कुछ ऐसी दिखेगी सारे पॉइंट्स को मीट करते हुए। तो बच्चों आप देख सकते हो कि ये सारी लाइन पैरेलल है, यानी कि y equals to x, y equals to x के पैरेलल ही आ रही है। तो इसको y equals to x के पैरेलल, यानी कि y equals to x, y equals to x plus one और y equals to x plus two, ये सारी लाइन पैरेलल है। क्यों? क्योंकि ये एंगल सेम एंगल बना रहे हैं x axis से। तो ये आपकी x axis हो गई और ये लाइन हो गई, ये सेम एंगल बनाएँगे, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल है, ये थीटा वन, ये थीटा टू और ये थीटा थ्री। तो यहाँ पर theta one equals to theta two और इक्वल्स टू थीटा थ्री हो जाएगा। तो आप देखो ये इनका कोफिशिएंट, x का कोफिशिएंट क्या हुआ है, सेम है। तो x का कोफिशिएंट क्या बताता है बच्चों, एंगल बताता है। अच्छा, ये प्लस टू करने से क्या इंपैक्ट आया है देख लेते हैं। प्लस टू करने से ये आया है कि जो y equals to x line थी, इसमें अगर आप प्लस टू कर दो तो सारे पॉइंट्स ऊपर की तरफ दो यूनिट बढ़ जाएँगे। ये वन था, वन कॉमा वन, तो x तो वन ही रहेगा, लेकिन y में आपका टू एडिशन हो जाएगा। यानी अगर इस लाइन को मैं ऊपर शिफ्ट करता जाऊँ तो आप यहाँ से प्रिडिक्ट कर सकते हो, आप यहाँ से प्रिडिक्ट कर सकते हो अगर y equals to x plus three बनाई तो हम क्या करेंगे, इसको, इस लाइन को, यानी कि ये वाली लाइन को आप तीन यूनिट बढ़ा दो तो ये वाली लाइन आपकी y equals to x plus three हो जाएगी। बच्चों आपको समझ में आ रहा है? तो जैसे ही y equals to x हमने ड्रॉ करी और उसमें आपने प्लस वन किया तो वो वन यूनिट शिफ्ट करी, प्लस टू किया तो टू यूनिट शिफ्ट हुई, और प्लस थ्री करेंगे, अगर x plus three करेंगे y equals to x plus three, तो ये कितनी यूनिट शिफ्ट हो जाएगी, तीन यूनिट शिफ्ट हो जाएगी। और अगर बच्चों आपने कुछ ऐसी लाइन एक ड्रॉ कर दी, यानी कि यहाँ से आपने एक लाइन ऐसे ड्रॉ कर दी, तो आपने ये क्या किया है, वन यूनिट नीचे की तरफ शिफ्ट कर दी है। पैरेलल लाइन है, पैरेलल लाइन है, बट ये क्या हुआ, नीचे की तरफ शिफ्ट हो गई। तो आप सोच सकते हो इसकी इक्वेशन क्या होगी। इसकी इक्वेशन बच्चों क्या होनी चाहिए, y equals to x और उसको नीचे शिफ्ट कर रहे हैं तो x minus one. तो इस तरह से हम लाइन बना सकते हैं।